नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। Indian Railway Minister Ashwini Vaishnav की जान आज बाल बाल बची और एक बड़ा हादसा होने से टल गया, वो भी सिर्फ इस वजह से क्योंकि रेलवे की एक आधुनिक तकनीक अब भारत में आ चुकी है और इसका नाम कवच है। आज कवच का सफल प्रशिक्षण कराया गया, जहां पर दो ट्रेनों में टक्कर कराई जाने वाली थी, लेकिन इस कवच की वजह से Indian Railway Minister Ashwini Vaishnav की जान बाल बाल बची। क्या कुछ पूरा माजरा है और आखिरकार भारतीय रेल ने क्या कुछ नई सुविधाएं लेकर वो भारत में आई है, कवच क्या कुछ है और किस तरीके से ये दोनों ट्रेनों में टक्कर नहीं हो पाई, क्या कुछ चल रहा था, पूरा मामला जानते हैं। दरअसल ट्रेनों के आमने सामने की टक्कर रोकने की दिशा में भारतीय रेलवे ने बड़ी सफलता पाई है। रेल सुरक्षा एवं संरचना प्रणाली को उन्नत करने के लिए रेलवे ने शुक्रवार को स्वदेश निर्मित ट्रेन टक्कर सुरक्षा प्रणाली कवच का प्रशिक्षण सिकंदराबाद में किया, जो पूरी तरीके से सफल रहा। रेल मंत्री Ashwini Vaishnav की उपस्थिति में कवच का प्रशिक्षण किया गया। ट्रेनों के बीच टक्कर रोकने का इतिहास रचने वाली भारतीय रेल के सफल प्रयोग से अब आमने सामने की टक्कर पूरी तरीके से रुक सकेगी। सिकंदराबाद में हुए प्रशिक्षण में दो ट्रेनों को आमने सामने की दिशा में लाया गया। इसमें एक ट्रेन में रेल मंत्री Ashwini Vaishnav सवार थे तो दूसरी ट्रेन में रेलवे बोर्ड के चेयरमैन मौजूद थे। हालांकि कवच के कारण ये दोनों ट्रेनें आपस में नहीं टकराई और सब लोग इस ट्रेन के अंदर सुरक्षित रहे। भारतीय रेलवे ने एक ट्वीट कर पूरे प्रशिक्षण प्रक्रिया को भी दिखाया है। इसमें भारतीय रेलवे ने एक वीडियो शेयर करते हुए लिखा है, रियर एंड टक्कर प्रशिक्षण सफल रहा। कवच के ने अन्य लोगों से 380 मीटर पहले लोगों को स्वचालित रूप से रोक दिया। वीडियो में रेल मंत्री खुद इंजन में सवार दिख रहे हैं। दोनों ट्रेनें एक दूसरे की ओर विपरीत दिशा में बढ़ रही है, लेकिन कवच प्रणाली के दौरान दोनों की रेलगाड़ियां 380 मीटर पहले ही रुक जाती है। अधिकारी ने आगे बताया कि रेल मंत्री और रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष 4 मार्च को हुए प्रशिक्षण में भाग लिए। उन्होंने दिखाया कि टक्कर सुरक्षा प्रणाली तीन स्थितियों में कैसे काम करती है। आमने सामने की टक्कर, पीछे से टक्कर और खतरे का संकेत मिलने पर पूरी प्रक्रिया अनुशासन रूप रही और पूरी सफलता मिली। आज भारतीय रेल के लिए एक बेहद खास और अहम दिन रहा, जहां पर कवच का सफल प्रशिक्षण कराया गया, जहां पर सिकंदराबाद में दो ट्रेनें बिल्कुल विपरीत दिशा में आगे बढ़ रही थी, लेकिन कवच की सुविधा की वजह से 380 मीटर की दूरी पर ही दो ट्रेनें खुद ब खुद रुक गई। ये कवच तीन तरीकों से काम करता है। इसमें कई तरह की सुविधाएं लैस है, जहां एक तरफ एक ट्रेन में Indian Railway Minister Ashwini Vaishnav सवार थे तो दूसरे में रेलवे के उच्च स्तरीय अधिकारी मौजूद थे। साथ ही साथ इंजन की कमान भी रेलवे मिनिस्टर के हाथों में थी।
खुद उन्होंने अपने Twitter हैंडल से इस पूरे प्रशिक्षण का एक वीडियो भी साझा किया है। आप भी देखिए कि किस तरीके से रेलवे ने ये बड़ा काम कर दिखाया है और अब रेलवे के नज़र से देखा जाए तो कोई भी ट्रेन दुर्घटनाग्रस्त नहीं हो सकेगी। भारत को एक बड़ी और आधुनिक सुविधा रेलवे विभाग की तरफ से आज मिल चुकी है। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही। कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बनी रही News4Nation में। नमस्कार।